दमोजिले की सबी तैसिल पथरिया, पढ़ियागर, हटा, परेरा, जबेरा वो तेदुखेडा सेंटर में भारती न्यूज चेनल के लिए तैसिल इस्तर पर समात दाता नियुक्त करना है सिर्फ इच्छुक अनुभवी ही संपर्त करें संपर्त का नमबर है 945046807 दमोजिले के हटा में एक बार फिर मानावता को शर्मसार कर देने वाली तस्वीरे सामने आई है दलित युवक का शव घर ले जाने के लिए परीजनों को शव वहर नहीं मिला और मजबूरी में परीजनों को हाठ थेले पर शव रख कर ले जाना पड़ा जानकारी के अनुसार हटा नगर के चंडी जी वार्ड निवासी कमलेश अहिरवार पिता मोहन अहिरवार उम्र 40 वर्ष की संदिक्द परिस्तितियों में मृत्ति हो गई थी मृत्क गुरुवार के सुबर धनुजदारी मंदिर के समीब बैसुद अवस्था में पड़ा मिला था परिजनों को सुचना मिलने के बाद वर मोके पर पहुचे और उसे सिविल अस्पताल हटा लेकर पहुचे जहां ड्यूटी डॉक्टरों ने उसे मृत्त को शीत कर दिया वहीं हटा पुलिस को गटना के सुचना मिलने पर मोके पर पहुची पुलिस ने शोव पंचनामा कारवाई उपरांत शोव का पीम करवा कर शोव परीजनों को सोब दिया वहीं मामले की जाज करने में पुलिस चुड़ गई है आपको बता दे कि मृतक के परीजनों की माली हालत कराव होने के कारण शोव को हाट ठेले पर रखकर घर ले जाए गया यह नजारा हर किसी ने देखा लेकिन किसी ने मदद करने की जहमत नहीं उठाई हटा सिविल अस्पताल से हाट ठेले पर शोव घर ले जाने लिए वक्त यह पहला मामला नहीं है इसके पहले भी कई मामले सामने आ चुके हैं इसके बाउजूद भी सिविल अस्पताल में शओ वाहन की विवस्ता नहीं करवाई जा रही है पता दे कि शासन की योजना की किसी भी वेक्ति का शओ वेजने का काम अस्पताल प्रबंदन का होता है पर प्रशासन पूरे मामले में शोव वाहन की कमी का रोना ही रो रहा है हटा सिविल अस्पताल में सिस्टम को शर्मसार कर देने वाली तस्वीरे आई दिन सामने आती रहती है रिपोर्ट टीम भारती नियूज खतम हुगा है कौन नहीं तब मैं बाफ्ची आया हूं वहां से मीटिंग से तब मुझे वीडियो में देखा कि जी न्यूट चल लई है तो हमने जानकारी ली तो मालूम हुगा कि में तक कमलेश कुमारा एहरवार बारे नम्मा नो चंडी जी की मिरत्तू ही है इसको हमारे करमचारी अस्पताल ले गए थे पूना आया था पुलस का तो करमचारी जो है अस्पताल ले गए वहां उसका पिम हुगा है उसके भाई पीतम के दुवारा बताया गया कि हमारे घर में आपने स्वैमस के बहां रहा हैं नगण सब्सक्राइब नाइब इसलिए आप जो है अपनी गारी ले रहा है हम उपने स्वैमस के बहान से लेघा हैं subscribe now to most exciting channel ever